नमस्कार दोस्तों, Stock Market Update चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का फिर से एक बार दिल से स्वागत है। आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजट रिलेटेड कौन से स्टॉक है जिसमें हमें नज़र रखनी चाहिए, तो बात करेंगे पूरे वीडियो में। और इससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यूट्यूब के हमारे किसी भी वीडियो को देखकर आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, क्योंकि ये वीडियो आपकी स्टडी को मजबूत बनाने के लिए है। और एक छोटी सी दूसरी रिक्वेस्ट, पहली बार हमारी चैनल पे है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में हम paras defence के बारे में कुछ अहम अपडेट आपको सुनाने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पूरा वीडियो। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि पहली फरवरी के दिन दोस्तों हमारे वित्त मंत्री बजट पेश करने वाले हैं और पूरा ये बजट पेपरलेस होने वाला है। और इस बजट में कौन कौन से स्टॉक है, कौन कौन से सेक्टर है जिसमें तेज़ी देखने को मिलेगी, ये बड़े बड़े रिसर्चर ने अपने दावे में पेश किया है। और ऐसा ही एक न्यूज़ रिपोर्ट आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, जिसमें बड़े बड़े रिसर्चर का दावा है कि आने वाले बजट में दोस्तों केमिकल, डिफेंस और हेल्थ केयर सेक्टर में हमें तेज़ी देखने को मिलेगी। इन कंपनियों के शेयरों में दोस्तों दम हमें को देखने को मिलेगा। और बजट से पहले यदि आपने इन स्टॉक में एंट्री कर ली तो कुछ ही वक्त में यानी कि शॉर्ट टाइम में बड़ा प्रॉफिट जनरेट होगा, ये हंड्रेड परसेंट तय माना जा रहा है। तो केमिकल सेक्टर को तो आपको पता ही होगा कि पिछले वन ईयर से अच्छा रिटर्न दे रहा है। और डिफेंस सेक्टर में अभी अभी जो लिस्ट हुई दो बड़ी कंपनी, जिसमें से पहले है दोस्तों paras defence और दूसरे नंबर पे है data patterns. दोस्तों आने वाले वीक में आपको इस इन दो कंपनियों पे नज़र रखनी है, पहली paras defence और दूसरी डेटा पैटर्न्स। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही डिफेंस फैक्टर में अच्छा का खासा मुनाफा कर रही है और आने वाले कुछ सालों के बाद दोस्तों उसका फ्यूचर काफ़ी ही बड़ा ब्राइट होने वाला है। तो इस बजट में हमारे देश की पहली इम्पोर्टेंट होगी डिफेंस सेक्टर को मजबूत करना, और उस हिसाब से डिफेंस फैक्टर के इन दो शेयरों में दम देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आने वाले नेक्स्ट वीक में यानी कि कल से जब बजट सत्र शुरू होने वाला है तो paras defence पे आपको नज़र बनाए रखनी है। और paras defence में हमें इन वीक अपर सर्किट देखने को मिल सकती है, क्योंकि बजट में सबसे बड़ा प्रावधान दोस्तों संरक्षण क्षेत्र में यानी कि डिफेंस फैक्टर में ही होने वाला है। इसका सीधा असर paras defence के शेयर होल्डर्स को होगा और जिसने भी पारस में अभी एंट्री की है और जिसके पोर्टफोलियो में अभी भी पारस है तो दोस्तों बेचने की गलती बिल्कुल ना करें, क्योंकि नेक्स्ट वीक बड़ा ही दमदार प्रॉफिट रिटर्न हमें देखने को मिल सकता है। तो यही थी paras defence और डेटा पैटर्न्स की लेटेस्ट अपडेट। और साथ ही हेल्थ सेक्टर के कई स्टॉक के बारे में दोस्तों हम रात के नौ बजे बड़ा रिसर्च रिपोर्ट पेश करने वाले हैं कि आप किन किन हेल्थ सेक्टर के कौन से स्टॉक में नज़र बनाए रखें। तो वो वीडियो रात के नौ बजे हमारे चैनल पे पेश होगा, उसको आपको कभी मिस नहीं करना होगा। उसके लिए आपको सिंपल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हमारा वीडियो आप तक पहुंच जाएगा। Thank you so much. जय हिंद।